Hello friends, welcome to our channel Depth Study. अब यहाँ पर आप लोग ये बात जानते ही होंगे, अगर नहीं पता है तो बता देती हूँ। हमारा चल रहा है चैनल पर basic fund basic and computer fundamental, यानी कि जो Basic Computer course है वो यहाँ पर प्रोवाइड कराया जा रहा है। अब यहाँ पर आपको जो कंप्यूटर में बेसिक से जो बातें हैं, यानी जो नॉर्मली सभी को पता होनी चाहिए, वो यहाँ पर हम सिखा रहे हैं। अब जैसे कि दो तीन क्लासेस इसकी हो चुकी है, तो आज का जो लेक्चर है वो फोर्थ है। इसमें हम आपको बताएंगे Inventor of computer, जैसे कि आपने हमारे थंबनेल पर ही पढ़ लिया होगा, यानी कि जो कंप्यूटर है वो किसने खोजा था, कह सकते हैं किसने आविष्कार किया था कंप्यूटर का। तो आपको ये चीज़ पता होना चाहिए, बेसिक सा क्वेश्चन है और ये जीएस का भी है, आपको पता होना चाहिए कि जो कंप्यूटर फादर ऑफ कंप्यूटर कहे जाते हैं, यानी कंप्यूटर के पिता कौन कहे जाते हैं, डॉक्टर चार्ल्स बेबेज। ठीक है, अगर कहा जाए फादर ऑफ कंप्यूटर, ये बात आप याद रखें, फादर ऑफ कंप्यूटर कौन कहे जाएंगे, डॉक्टर चार्ल्स बेबेज। ठीक है, फिर उसके बाद बात आती है अगर मॉडर्न कंप्यूटर की। मॉडर्न का मतलब क्या होता है, आधुनिक। आधुनिक का मतलब जो आज के टाइम पे चल रहे हैं, उनकी खोज किसने की थी, उसका आविष्कार किसने किया था, यानी कि फादर ऑफ मॉडर्न कंप्यूटर की बात आए तो आप कहेंगे डॉक्टर जॉन वॉन न्यूमन। ठीक है, ये दो क्वेश्चन आप याद रखें, क्या कि फादर ऑफ कंप्यूटर कौन है, चार्ल्स बेबेज। और अगर मॉडर्न की बात आती है, मॉडर्न कंप्यूटर किसके, मॉडर्न कंप्यूटर का जनक कौन है, तो आप कहेंगे डॉक्टर जॉन वॉन न्यूमन। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको पता होना चाहिए। ठीक है, फिर उसके बाद देखिए अगला हमने क्वेश्चन लिख रखा है यहाँ पर फर्स्ट लेडी प्रोग्रामर, तो कौन थी आपको पता होना चाहिए, लेडी अगस्टा एडा लवलेस। ठीक है, कुछ जो शॉर्ट में इनका नाम हम क्या बोलते हैं, लेडी एडा के नाम से भी ये जानी जाती हैं। ठीक है, लेडी एडा कहें, ठीक है, तो भी आप यही समझेंगे कौन है ये, फर्स्ट लेडी प्रोग्रामर है। और शॉर्ट में बता दिया लेडी एडा के नाम से जानी जाती हैं। और इनका फुल नेम क्या है, लेडी अगस्टा एडा लवलेस। तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। एक क्वेश्चन और है वो भी आपको दिखा देती हूँ। अगर आपसे कोई पूछे कि फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर कौन सा है, तो आप नाम लेंगे एनिक का। ठीक है, एनिक क्या है हमारा फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर है। इसके फुल फॉर्म क्या है, electronic numerical integrator and computer. तो I hope आपको इस चीज़ समझ में आ गई होगी, इसकी पूरी फुल फॉर्म है। ये क्या है, electronic general purpose digital computer ये है। और देखिए साफ साफ इसमें हमने लिख भी रखा है, अगर आप अपने नोट्स बना रहे हैं हमारे क्लासेस को देखकर, तो आपको जो मैं आप बताती जा रही जैसे जैसे लेक्चर होते जा रहे हैं, फर्स्ट हुआ, सेकंड हुआ, थर्ड हुआ, आज ये हमारा फोर्थ लेक्चर है, तो आप उसी के हिसाब से अपने जो नोट्स हैं वो भी अच्छे से बनाते रहें। अब जैसे साफ साफ यहाँ पर लिखा ही हुआ है कि जो एनिक है was first programmable electronic general purpose digital computer है, साफ साफ ये चीज़ लिखी हुई है। और अगर बात करें कि इसको, इसका आविष्कार किसने किया था, किसने इन्वेंट, किसने बनाया था, तो यहाँ पर साइंटिस्ट का नेम भी यहाँ पर लिख दिया है आगे, it was invent by John Mauchly and J Presper Eckert. ठीक है, ये दो नेम साइंटिस्ट के हैं, John Mauchly and J Presper Eckert. ठीक है, तो आज हमने आपको फोर क्वेश्चंस बताए जो कि बेसिक से सभी को पता होना चाहिए। पहला father of computer Charles Babbage, दूसरा फादर ऑफ मॉडर्न कंप्यूटर कौन है तो जॉन वॉन न्यूमन, फिर उसके बाद फर्स्ट लेडी प्रोग्रामर तो लेडी अगस्टा एडा लवलेस, और फिर उसके बाद फर्स्ट हमारा जो है इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर कौन सा है, एनिक। तो I hope आज का क्लास आपको पसंद आया होगा। अगर क्लास पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, चैनल को नया है चैनल को चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि ऐसे ही क्लासेस आगे आपको मिलती रहने वाली हैं। हम आपसे फिर मिलते हैं एक ऐसी क्लास के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।